तो दोस्तों, आज हम करेले की ऐसी रेसिपी शेयर कर रहे हैं जिसे आप ब्रेकफास्ट में, सफ़र के लिए या छोटी मोटी पार्टी में स्टार्टर के लिए बना सकते हैं। चाय के साथ भी ये बहुत टेस्टी व चटपटे लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ये थोड़े बड़े साइज के दो करेले ली है, वजन में ये 250 ग्राम है। अब करेले को हम चॉपिंग बोर्ड या प्लेट के ऊपर रखेंगे और चाकू से इसे बीच से इस तरह से काट लेंगे। और काटने के बाद इसे एक बार पलट लीजिएगा और इसे इस तरह से पतला पतला काट लीजिएगा, जिससे कि ऊपर का हिस्सा जॉइंट रहे और नीचे की तरफ खुला। करेलों में बीज होता है तो ये काम सावधानी से करिएगा, जिससे कि चाकू हाथों पर ना लगे। और देखिए, इस तरह से हमने करेले को पतला पतला काट ली है। अब इसके बीच में जो कड़े बीज हैं इनको हम निकाल लेंगे। चाहे तो करेले को दोनों हाथों के बीच में रखकर इस तरह से रगड़ लीजिएगा तो बीज आसानी से निकल जाएंगे। इस तरह से मैंने दोनों करेले काटकर तैयार कर ली है। अब एक बड़े बर्तन में एक गिलास पानी लेंगे, इसमें हम एक चम्मच नमक डाल देंगे और आधी नींबू का रस निचोड़ लेंगे और इनको अच्छे से पानी में मिला लेंगे। और मिलाने के बाद हम इसमें ये करेले डाल देंगे और डालने के बाद इनको 15 मिनट तक इसी पानी में छोड़ देंगे, जिससे कि इनका कड़वापन निकल जाए। अब एक बाउल में हम लेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच नमक। अब बाइंडिंग के लिए इसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच अरारोट। अरारोट की जगह कॉर्नफ्लोर या मैदा भी ले सकते हैं। इसे हम मसालों में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मिलाने के बाद अभी हम इसे साइड में रख देते हैं और 15 मिनट बाद करेलों को 2 से 3 बार पानी से अच्छे से धुल लीजिएगा और धुलने के बाद इनको मुट्ठी में दबाते हुए अच्छे से निचोड़ लीजिएगा, जिससे कि इनका सारा पानी निकल जाए। इस तरह से करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगते हैं। करेलों का थोड़ा कड़वा फ्लेवर पसंद हो तो इनको बिना धुले निचोड़ कर ले लीजिएगा और निचोड़ने के बाद इनको मिक्स किए हुए मसाले में डाल दीजिएगा और इनके ऊपर मसाले अच्छी तरह से लगा लीजिएगा। मसाले अच्छे से लगाइएगा, जिससे कि करेलों के एक एक लच्छे पर मसाले अच्छे से लिपट जाएं। मसाले करेले के ऊपर अच्छे से लग गए हैं तो अभी हम इसे प्लेट में रख देते हैं और दूसरे करेले को भी इसी तरह से मसालों से कोट कर लेते हैं। करेलों में नमी होता है तो मसाले इनके ऊपर अच्छे से चिपक जाते हैं और करेलों में मसालों का फ्लेवर आ जाता है।
अब बाउल में बचे मसालों में हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच चावल का आटा। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे मिला लेंगे। इस घोल को हमें पकौड़े के घोल जितना गाढ़ा रखना है। और दोस्तों, चावल का आटा ना हो तो आप इसकी जगह सूजी भी डाल सकते हैं। इससे हमारा नाश्ता कुरकुरा बनेगा। बेसन का घोल तैयार हो गया है। अब हम इसके अंदर ये करेला डालेंगे और लच्छों के ऊपर चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से लगा लेंगे। तो देखिए, ये घोल लच्छों के ऊपर अच्छे से लिपट गया है। इस तरह से दोनों बैंगनों पर हमने ये घोल लगाकर तैयार कर लिया है। इधर कढ़ाई में मैंने दो बड़े चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें हम ये करेले डाल देंगे और डालने के बाद चम्मच से इनके लच्छों को थोड़ा अलग कर लीजिएगा, जिससे कि ये चिपके नहीं और एकदम क्रिस्पी बने। और इनको मीडियम आंच पर फ्राई करिएगा। लो फ्लेम पर ये ऑयली हो जाएंगे और हाई फ्लेम पर अंदर से ये कच्चे रह जाएंगे और क्रिस्पी नहीं बनेंगे। और जब ये एक तरफ से क्रिस्पी हो जाए तो इनको दूसरी तरफ पलट लीजिएगा और दूसरे तरफ से भी क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिएगा। और देखिए, इनको फ्राई करने में पाँच से छः मिनट का समय लगा है। ये दोनों तरफ से गोल्डन हो गए हैं। तो अब हम इनको निकालेंगे। थोड़ी देर इस तरह से रखिएगा तो एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में चला जाएगा और इनको टिश्यू पेपर पर निकाल लीजिएगा। इस तरह से बचे हुए करेले को भी हम फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए, ये कितने कुरकुरे बने हैं। मैंने इस रेसिपी को करेला finger fries नाम दिया है। आप इसे क्या नाम देना चाहेंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ये करेला finger fries बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगते हैं, खाने में बहुत ही टेस्टी व चटपटे लगते हैं। बच्चे भी इनको बहुत पसंद से खाते हैं। तो चलिए हम इसे तोड़कर दिखाते हैं। ये देखिए, ये कितने क्रिस्पी बने हैं। इनको आप टोमेटो सॉस या हरी चटनी के साथ खाइए या tea time snacks के रूप में, ये बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। तो दोस्तों, एक बार करेले की इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा और रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। ज़रा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और नई नई रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।